हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आपका स्वागत है एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग video में। इस video में एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करूंगा जिसकी management की गाइडेंस है कि वो अगले तीन से चार सालों में अपना जो revenue है वो थ्री टाइम्स कर लेंगे और profits भी थ्री टाइम्स कर लेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग गाइडेंस है। अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी कंपनी है और उसका डिटेल्ड बिजनेस एनालिसिस देखना चाहते हैं तो video में एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले बता देता हूँ इस video में क्या-क्या बात करूँगा। सबसे पहले बात करूँगा कि कंपनी करती क्या है और कंपनी के management के बारे में बात करूँगा। फिर थोड़ा बिजनेस को और डिटेल में समझेंगे, कुछ की हाईलाइट्स देखेंगे बिजनेस की, क्या पॉजिटिव्स हैं क्या नेगेटिव्स हैं, और साथ-साथ Valuation कैसी नज़र आती है और इंडस्ट्री कैसी नज़र आती है। तो ये जो कंपनी है इसका नाम है United Drilling. तो ये जो कंपनी है बेसिकली, अ, 1986 में फॉर्म हुई थी और जो इनकी मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उनका नाम है प्रमोद कुमार गुप्ता, और 1986 में इन्होंने ही जो है कंपनी को फाउंड किया था। अभी भी यही जो है मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग बिजनेस है। बेसिकली जो आपकी ऑयल इक्विपमेंट्स होते हैं, जितने भी आपके ऑयल वेल्स होते हैं, उनमें जो इक्विपमेंट्स होते हैं जिनसे जो है ऑयल को निकाला जाता है और जो इसके जो, जो बेसिकली उसका जो कुआँ है उसे खोदा जाता है, उसके लिए जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो बनाने का काम करती है। तो काफ़ी ज़्यादा मैनुअल लेबर इंटेंसिव टाइप का बिजनेस है। तो ये जो बिजनेस है बेसिकली अगर जो कॉन्सेंट्रेटेड टाइप का बिजनेस है बहुत ही ज़्यादा, तो काफ़ी ज़्यादा सिलेक्टेड कस्टमर्स हैं। जैसे अगर मैं अभी इनकी बात करूं तो मेजॉरिटी revenue जो है वो इंडिया से ही आता है और इंडिया में ONGC जो है इनका 50% से ज़्यादा revenue कंट्रीब्यूट करता है। आ, बाकी कस्टमर्स देखें तो जैसे रिलायंस हो गया, कायन एनर्जी हो गया, इस तरीके के कस्टमर्स हैं। और आ, ये जो पार्ट्स ये लोग बनाते हैं ये एक्चुअली कंज्यूमेबल पार्ट्स हैं, यानी कि आ, हर एक साल में जो है इनकी लाइफ ख़त्म हो जाती है और आ, इनको जो है बार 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 रिप्लेस करना पड़ता है, एक्सेप्ट वन पार्ट जिसका नाम है विंचेस। तो अगर मैं इनकी प्रोडक्ट्स की बात करूं तो इनके मेनली जो है चार पांच तरीके के प्रोडक्ट्स हैं। एक होता है केसिंग पाइप, एक होता है कनेक्टर्स, एक होता है gas equipments, wire line, wire line, wire line winches और स्टेबलाइज़र। अब बात कर लेता हूँ इनके कितने प्लांट्स हैं। तो मेनली इनके पांच प्लांट्स हैं, तीन लोकेशंस पर हैं। एक है गुजरात कांडला में, एक है नोएडा में और एक नया प्लांट जो आया है वो है मुंद्रा में। तो अब नए प्लांट की जो, इन्होंने जो है रिसेंट केपेक्स करा है जो कि मटीरियलाइज होगा रिसेंट थोड़े दिनों में, आ, उसमें जो है ये लोग अपनी कैपेसिटी को लगभग डबल कर रहे हैं। तो एग्जिस्टिंग कैपेसिटी से ये बोल रहे हैं कि हम लगभग 300 करोड़ का revenue कर सकते हैं, लेकिन इस नई कैपेसिटी के बाद हम 600 करोड़ का जो है revenue कर सकते हैं। तो जैसा मैंने बताया कि इनके जो मेन कस्टमर्स हैं वो PSUs हैं। तो अभी तक जो बिज़नेस था मोस्टली टेंडर ड्रिवन बिजनेस था। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि सब कुछ इतना ज़्यादा ख़राब है तो मैं आखिर इस बिज़नेस को क्यों डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि टेंडर ड्रिवन बिजनेस है, गवर्नमेंट जो है पेमेंट्स डिले करती हैं, साथ साथ जो है ऑयल बिजनेस में जो है ये कंपनी है जो कि एक डिक्लाइनिंग इंडस्ट्री है। लेकिन बेसिकली इस बिज़नेस को मैं इसलिए पढ़ने बैठा क्योंकि इस बिज़नेस में जैसे मैं बोलता हूँ कि twist in the tale, right, कुछ ऐसा हो रहा है, थोड़ा सा ऐसा ट्रांजिशन आया है जिस वजह से इस कंपनी में जो है जो अभी तक की स्टोरी थी वो चेंज हो रही है। और एंड तक अगर आप बने रहेंगे तो आपको पता चलेगा कि आखिर क्या चेंज हो रहा है। और अगर आप देखें तो एस इन्वेस्टर आशीष कचोलिया, उन्होंने एक्चुअली रिसेंटली ब्लॉक डील करी है एट आई थिंक 357 रुपीज़ के शेयर प्राइस पे। तो काफ़ी सिग्निफिकेंट अमाउंट में जो है उन्होंने इस इस पर्टिकुलर कंपनी का शेयर उठाया है। तो आगे मैं आपको और बताऊंगा कि क्या हो रहा है इस कंपनी में, क्या चेंजेस आ रहे हैं। तो जो मैंने इनके प्रोडक्ट्स बनाए उनमें अगर आप इनके ऑपरेटिंग मार्जिन्स देखेंगे ईयर ओवर ईयर पिछले चार पाँच सालों में, तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे मार्जिन्स जो हैं वो नज़र आएंगे। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, इनके ऑपरेटिंग मार्जिन्स जो है फोर्टी फोर्टी परसेंट तक भी गए हैं। इस साल फोर्टी परसेंट, पिछले साल ट्वेंटी सेवन परसेंट, उससे पहले फोर्टी सेवन परसेंट। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे जो है हेल्दी ऑपरेटिंग मार्जिन्स पे जो है कंपनी ऑपरेट करती है। तो आखिर क्या रीज़न है जिस वजह से ये लोग इतने अच्छे ऑपरेटिंग मार्जिन्स जो है वो कर पा रहे हैं, जबकि इनकी कैपेसिटी अगर आप देखें तो उतना ज़्यादा केपेक्स भी नहीं किया है इन्होंने। आ, तो जो मेन रीज़न जो management बोलती है वो ये है कि इनके पास कुछ टेक्निकल एक्सपर्टीज़ है। तो आप इसे ऐसे समझिए कि अगर आप एक वेल देखेंगे, एक ऑयल वेल देखेंगे, तो उसमें लगभग 300 से 400 करोड़ का जो है ऑयल निकाला जाता है ड्यूरिंग इट्स लाइफ टाइम। और ये जो पार्ट्स हैं ये इतने ज़्यादा महंगे पार्ट्स नहीं हैं, ये रिलेटिवली काफ़ी सस्ते पार्ट्स हैं। और अगर जो है इनकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होगी तो जो उसमें से जो ऑयल आप निकाल रहे हैं, राइट, उसकी जो टोटल अमाउंट है वो ऑयल ढंग से जो है आप नहीं खोद पाएंगे और आपका जो ओवरऑल ऑयल है उसकी क्वांटिटी आप कम निकाल पाएंगे। तो बेसिकली उस वजह से जो मैनेज जो भी कंपनी होती है, ऑयल कंपनीज होती हैं, पी एस यूज़ होती हैं, वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती फॉर क्वालिटी। तो quality is the most important thing. India में बात करूं तो हार्डली दो लोग हैं, एक ये और एक, एक इनका जो है कॉम्पिटिटर और है। वर्ल्ड वाइड भी बहुत ज़्यादा कंसोलिडेटेड इंडस्ट्री है। नई पर्टिकुलरली अगर नए लोगों का देखें तो इस इंडस्ट्री में नए लोगों का घुसना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एंड द रीज़न बीइंग ज़्यादातर जो प्रोडक्ट्स हैं वो पेटेंटेड हैं और अगर कोई अपने प्रोडक्ट्स भी डिज़ाइन करे तो उन्हें डिज़ाइन करते करते कई साल लग जाएंगे। फिर उसके बाद जो है कस्टमर का अप्रूवल लेते दो से तीन साल लग जाएंगे। ये जो पूरा का पूरा प्रोसेस है, management का कहना था इस पर्टिकुलर कॉन कॉल में कि ये पूरा प्रोसेस सात से आठ साल ले लेता है। तो इस वजह से, और अगर आप इंडस्ट्री देखें तो बहुत ज़्यादा कंसोलिडेटेड है, और उसके बावजूद भी कोई गारंटी नहीं है कि आपको ऑर्डर्स मिलेंगे। तो इसलिए जो है नए लोग इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में नहीं घुसते हैं। तो ये तो समझ में आया कि बिज़नेस की क्वालिटी कैसी है। तो एट अ हाई लेवल काफ़ी ज़्यादा जो है एक कंसोलिडेटेड प्रॉफिट पूल्स हैं और जो जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स, जो एग्जिस्टिंग वेंडर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे मार्जिन्स पे ऑपरेट कर पाते हैं इन सब रीजंस की वजह से। तो अब बात कर लेता हूँ ट्विस्ट इन द टेल की कि आखिर क्या चेंज हुआ है जिस वजह से आशीष कचोलिया और बाकी बड़े इन्वेस्टर्स इस पर्टिकुलर कंपनी में जो है एंटर कर रहे हैं।
तो जो चेंज हुआ है वो ये हुआ है कि इस कंपनी में आ, जो इनका जो है एक पर्टिकुलर एमएनसी के साथ, मुझे नाम नहीं पता कौन सी एमएनसी है, यूएस की किसी एमएनसी के साथ इनका टाई अप था, जिस वजह से अभी तक ये लोग आ, जो ये अपने प्रोडक्ट्स हैं वो सिर्फ इंडिया मार्केट में ही बेच पा रहे थे और बड़ी मार्केट्स में नहीं बेच पा रहे थे, आ, क्योंकि उनको लॉक इन कर रखा था कुछ अग्रीमेंट्स ने। अब वो जो अग्रीमेंट है वो एक्चुअली में ख़त्म हो गए हैं, जिस वजह से अब ये लोग अपने प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट कर पाएंगे। तो अभी जो इनकी मार्केट है वो बहुत ही ज़्यादा छोटी मार्केट थी, पूरी की पूरी मार्केट 600-700 करोड़ की मार्केट थी इंडिया में। वहीं अगर मैं बाहर की बात करूँ वर्ल्ड वाइड, तो ये जो मार्केट है this is a ten thousand crore, eight to ten thousand crore market. और इसमें काफ़ी सारे नो डाउट बड़े प्लेयर्स हैं, लेकिन ये जो मैं अग्रीमेंट बोल रहा हूँ ये दो साल पहले एक्सपायर हो गया था और पिछले दो सालों से अब ये लोग क्या कर रहे थे, जो एक्सपोर्ट वाले बिजनेस हैं उसमें उनकी अप्रूवल्स लेने में लगे थे और कुछ कंपनी से जो है अब इन्हें धीरे धीरे अप्रूवल मिलना शुरू हो जाएंगे बाय नेक्स्ट ईयर। तो अब management बोल रही है कि भाई क्योंकि इतनी बड़ी मार्केट अपॉर्चुनिटी है, अगर हम फाइव परसेंट पेनिट्रेट भी कर पाते हैं इस मार्केट अपॉर्चुनिटी को, को तो हम बहुत आराम से अपना रेवेन्यू ट्रिपल कर लेंगे और अपने सिमिलर मार्जिन जो हैं वो हम मेंटेन कर पाएंगे। तो ये था वो ट्विस्ट इन द टेल. उसके अलावा एक और चीज़ है, अभी तक जितने भी इनके प्रोडक्ट्स थे अभी तक वो इंडिया में पेटेंटेड थे और वो सारे के सारे प्रोडक्ट्स अभी लोग यूएस में और बाकी जोग्राफीज़ में भी पेटेंट करा रहे हैं, ताकि वहाँ पर जो है ये लोग अच्छे अच्छे मार्जिन जो है कमांड कर पाएँ और अपना जो मोट है वो बनाए रखें। एक और ट्विस्ट इन द टेल हुआ है, वो भी बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, और वो ये कि जो इंडिया मार्केट है जहाँ से ये लोग लगभग 200 करोड़ का रेवेन्यू कमाते हैं, तो छोटी ही कंपनी है बहुत, वहाँ पर बेसिकली हुआ क्या है कि गवर्नमेंट ने जो है नया मैंडेट निकाला है। उन्होंने बोला है कि अगर कोई भी टेंडर 200 करोड़ से छोटा होगा तो हम इंडियन प्लेयर्स को प्रेफरेंस देंगे। और अगर ऐसे बहुत से प्रोडक्ट्स हैं जो इनके पेटेंटेड हैं और जहाँ पर ये एक सोल वेंडर हैं, तो बेसिकली वो जो रेवेन्यू है एक तरीके से श्योर शॉट हो गया। अभी भी अगर बात करें तो इनका कहना है कि जितने हम टेंडर्स भरते हैं उनमें से ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट टेंडर्स हम विन करते हैं, लेकिन अब कुछ प्रोडक्ट्स में जो है ये हंड्रेड परसेंट टेंडर्स विन करेंगे because there is no other competitor. अब आखिर ये लोग इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट क्यों हैं कि हम मार्केट शेयर गेन कर पाएंगे? उसका जो प्राइमरी रीज़न है वो ये है कि एक सर्टिफिकेशन होता है जिसे बोलते हैं एपीआई, जो कि होता है अमेरिकन पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट का सर्टिफिकेशन। तो अगर जैसे समझ लीजिए जैसे कि फार्मा में एफडीए होता है ना, यूएसएफडीए, उसी तरीके से जितने भी इक्विपमेंट्स हैं वो एपीआई के द्वारा जो है वो वो किए जाते हैं, सर्टिफाई किए जाते हैं। तो वो अगर वो सर्टिफिकेशन हो तो आप वर्ल्ड वाइड जो है ये ये सब पार्ट्स जो है सप्लाई कर पाते हैं। और जो बड़ी बड़ी ऑयल कंपनीज़ हैं वो उतना ज़्यादा झिझकती नहीं है, क्योंकि उन्हें पता है कि ये जो क्वालिटी है वो बेंचमार्क्स जो है वो रहेंगे। आ, तो इन सब रीजंस की वजह से, और प्लस ये लोग बोल रहे हैं कि हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं fifteen to twenty percent cheaper हैं और जो यूरोपियन क्वालिटी है, जो जर्मन क्वालिटी है, वो पर्टिकुलर क्वालिटी से मतलब उसके इक्विवेलेंट या उससे बेटर क्वालिटी के प्रोडक्ट्स हैं। क्योंकि ये जो है धीरे धीरे एक प्रोसेस है। जैसे जैसे आप इस फील्ड में ज़्यादा रहेंगे, आप अपने प्रोडक्ट्स को कस्टमाइज़ करते रहेंगे, अपनी क्वालिटी इंप्रूव करते रहेंगे। और ये जो है ऑलमोस्ट थर्टी ईयर्स से भी ज़्यादा से इस इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में है। और ये रीज़न है कि ये ऑलरेडी जो है एक एक चीज़ समझ गए हैं इस इंडस्ट्री की और इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो अच्छे तरीके से कस्टमाइज़ हो चुके हैं। तो अभी बिज़नेस भी समझ में आ गया, कौन से कौन से इन्वेस्टर्स ने जो है इस पर्टिकुलर कंपनी में इन्वेस्ट किया है वो भी देख लिया हमने। अब ये देख लेते हैं कि इस पर्टिकुलर इसके क्या पॉजिटिव्स हैं और क्या नेगेटिव्स हैं। तो पहले मैं पॉजिटिव्स की बात कर लेता हूँ। तो पॉजिटिव्स तो समझ में ही आता है कि रेवेन्यू विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है, आ, क्योंकि गवर्नमेंट के टेंडर्स अब श्योर शॉट हो गए हैं, प्लस एक्सपोर्ट का बिजनेस भी काफ़ी अच्छा करने वाला है। उसके अलावा जो बैलेंस शीट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी नज़र आती है। अगर आप देखेंगे तो आ, कुछ भी जो है डेट नहीं है, बहुत ज़्यादा केपेक्स भी नहीं करना पड़ता है इस बिज़नेस में, प्रॉफिट मार्जिन्स भी अच्छे हैं, तो P N L balance sheet आपको सब कुछ अच्छी नज़र आएगी। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो कॉम्पिटिटिव जो एडवांटेज है वो भी इनके पास है, क्योंकि इनके प्रोडक्ट चीपर हैं, तो कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा नहीं है बिज़नेस में, तो बहुत ज़्यादा प्लेयर्स नहीं हैं, एक दूसरे का जो है शेयर नहीं काटने पे तो लें। उसके अलावा प्रमोटर की होल्डिंग अगर आप देखेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा हाई है, 75% के आसपास होल्डिंग है। आ, अच्छा डिविडेंड भी देती है ये कंपनी। उसके अलावा आ, अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो है अभी पॉलिसी चल रही है कि हम जो अपना जो है गैस, पर्टिकुलर गैस में और पेट्रोल में जो अपना फॉरेन डिपेंडेंस है वो कम करेंगे। उस वजह से आप देखें तो इथेनॉल ब्लेंडिंग हो गई या फिर सीएनजी का प्रमोशन हो गया या फिर ईवीज़ हो गई, ये सब जो है चल रहा है। उसके अलावा एक चीज़ और चल रही है जिसके बारे में ज़्यादा लोग बात नहीं कर रहे, और वो ये है कि जितने भी इंडिया में जो बेसिकली ड्रिलिंग हो रही है उसे बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया जाता है कि इंडिया में भी सेल्फ सफिशिएंसी आ पाए अपनी पेट्रोलियम और बाकी प्रोडक्ट्स के लिए। तो बहुत ज़्यादा तेज़ी से जो है ड्रिलिंग चल रही है, तो वो एक तरीके से इनके लिए एक छोटे टाइम के लिए टेलविंड है। अब बात कर लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट की नेगेटिव्स की या कुछ की रिस्क की। तो सबसे बड़ा रिस्क जो है वो है कि इंडिया में पर्टिकुलरली एक टेंडर बिजनेस है, तो डेटर डेज वगैरह काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं। दूसरा जो रिस्क है वो है ये बिज़नेस वर्किटल वर्किंग कैपिटल इंटेंसिव है, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा पैसा जो है वर्किंग कैपिटल में फंसा रहता है। उसके अलावा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ क्लाइंट्स है, 50% से ज़्यादा रेवेन्यू ONGC से आता है। उसके अलावा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिस्क है वो है सनसेट इंडस्ट्री है, जो कि एक डिक्लाइनिंग इंडस्ट्री है। अगर हम ग्लोबली बात करें, भले ये लोग जो है अपना मार्केट शेयर गेन करके जो है बढ़ रहे हों, लेकिन इस तरीके की कंपनीज़ को बहुत ज़्यादा अच्छे मल्टीपल्स मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। हिस्टोरिकली देखें तो ये पाँच से आठ के पीई पे ट्रेड किया करती थी, लेकिन तब ये स्टेगनेंट थी, कोई ग्रोथ नहीं थी। अब ग्रोथ अच्छी नज़र आ रही है, तो मे बी जो है ये पंद्रह के पीई पे ट्रेड कर ले या बीस के टी पीई पे ट्रेड कर ले, तो आपको जो पीई री रेटिंग है वो शायद नहीं मिल पाएगा। जो ग्रोथ है उसी वजह से ही आपको जो है अपसाइड मिल पाएगी। तो अब बात कर लेते हैं फाइनली Valuation की। तो Valuation में देखिए, इसमें मैंने तीन तरीके के केसेस बनाए हैं।
एक है एवरेज केस, बेस्ट केस और वर्स्ट केस। एवरेज केस में मुझे 22% का केगर नज़र आता है, बेस्ट केस में मुझे 29% और वर्स्ट केस में मुझे 9% का केगर नज़र आता है। लेकिन अब इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि मैं इसमें जो management की गाइडेंस है उसे ले रहा हूँ। एवरेज केस में मैं मान रहा हूँ कि 2026 तक यानी कि जो management कह रही है वो अचीव कर लेगी, यानी आने वाले 4-5 सालों में। बेस्ट केस में मैं मान रहा हूँ कि 4 सालों में ही अचीव कर लेगी, यानी 2025 तक। वर्स्ट केस में मैं मान रहा हूँ कि आ, वो पूरी तरीके से अचीव नहीं कर पाएगी और 2026 तक भी सिर्फ 500 करोड़ का revenue ही हो पाएगा। ऑपरेटिंग मार्जिन में 35% के मान रहा हूँ और एवरेज केस में मैं मान रहा हूँ कि पी 15 का मिलेगा, बेस्ट केस में भी मैं मान रहा हूँ कि 15 का मिलेगा, लेकिन ग्रोथ थोड़ी ज़्यादा मान रहा हूँ, और वर्स्ट केस में मैं मान रहा हूँ कि 10 का पी मिलेगा। अब इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जैसे क्योंकि आज से अगर मैं 3-4 साल बाद देखूँ तो ईवी का ट्रेंड और बहुत ज़्यादा तेज़ी से चल रहा होगा और इस वजह से मे बी ये जो 10 का पी है ये इसे ना मिले, ये सिर्फ 5 का पी ही डिज़र्व कर पाए। तो अगर मैं इसे 5 का पी डालता हूँ तो ये माइनस फाइव परसेंट निकल के आता है, राइट। तो बेसिकली इस तरीके की कंपनीज़ में Valuation जो है बहुत ज़्यादा सब्जेक्टिव हो जाती है। एक सनसेट इंडस्ट्री है। आ, एक बार को सीएनजी में मैं फिर भी थोड़ा कॉन्फिडेंट हूँ क्योंकि CNG as an industry मतलब एटलीस्ट इंडिया में पॉलिसीज़ ऐसी हैं कि सीएनजी को भी ग्रोथ मिल रही है, साथ साथ ईवीज़ को भी ग्रोथ मिल रही है आ, आने वाले मतलब 8-10 सालों तक। लेकिन पेट्रोलियम जो है कंटिन्यूसली अपना मार्केट शेयर लूज़ ही करना है और इस वजह से भले ही इनकी ग्रोथ तो बहुत अच्छी आएगी, लेकिन इस कंपनी पे जो है कंटिन्यूसली जो है एक आप ये कह सकते हैं एक हेडविंड बनी रहेगी, एक इस तरह एक नरेटिव ऐसा बना रहेगा, भले ही कंपनी बहुत अच्छा डिलीवर करे लेकिन एक नरेटिव ऐसा बना रहेगा कि इसे Valuation उतनी अच्छी नहीं मिल पाएगी। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, मैंने अच्छी आशीष कचोलिया सर से भी ये क्वेश्चन पूछा था और उनका कहना था कि आ, एक बहुत ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन है और आ, वो भी जो है अवॉइड करते हैं इस तरीके की कंपनीज़ को। मतलब वो सलाह दे रहे थे कि सनसेट इंडस्ट्रीज़ में ना ही इन्वेस्ट करो तो, तो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि आपको पीई रेटिंग नहीं मिल सकती वहाँ पे। हालांकि ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी है तो आप देख सकते हैं कि अगर आपको इन्वेस्ट करना है या नहीं। आ, बाकी आ, मुझे आपको मेरा एनालिसिस कैसा लगा वो ज़रूर बताइएगा और अगर आपको वीडियोस मेरी अच्छी लगती हो तो मुझे आप लाइक ज़रूर करिएगा वीडियोस को, ताकि जो इसकी एल्गोरिथम है यूट्यूब की वो बाकी लोगों तक भी जो है मेरे चैनल को पहुंचा पाए। और ट्विटर पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर का हैंडल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप Tijori Finance का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो जो कोड है वो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, वो है LOGIC15। ये डाल के आप 15% का डिस्काउंट ले सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले video में। I hope आपको video अच्छा लगा हो। Bye bye.